Hello friends, welcome to A24 knowledge A official YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे RPSC Rajasthan public service commission means Rajasthan लोक सेवा आयोग की नोटिफिकेशन के फॉर्म फिलअप के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो ये नोटिफिकेशन है ये आपके दोबारा से रीओपन की गई है, जो कि Rajasthan police SI mean sub inspector या प्लाटून कमांडर पोस्ट के लिए इनवाइट की गई थी। इसका फॉर्म फ्रेंड्स दोबारा से रीओपन कर दिया गया है। अगर आप इसमें आवेदन करना चाहते हैं आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। पहले से अगर आप आवेदन कर चुके हैं तो आपको इसमें आवेदन करने की ज़रूरत नहीं है। बाकी आप चेक करना चाहें लॉगिन करके तो आप इसमें आप डिटेल्स को चेक कर सकते हैं। अब इसकी जो डेट है आपके सब इंस्पेक्टर या प्लाटून कमांडर के लिए, इसमें आपकी आठ सौ उनसठ पोस्ट रहेंगी। 9 जून 2021 से 23 जून 2021 तक आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। और कोई भी क्यूरी है तो आपको यहाँ पर हेल्पलाइन नंबर दिया गया है, आप यहाँ पर आप इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं अगर आपको कोई भी समस्या है, या फिर आप बाकी की डिटेल्स वीडियो डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया गया है jobrasta डॉट कॉम का, वहाँ पर जाकर चेक कर सकते हैं। अब यहाँ पर फ्रेंड्स कैसे आप इसमें आवेदन करेंगे इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स आपको आना होगा राजस्थान सिंगल साइन ऑन की वेबसाइट पर। ये फ्रेंड्स एसएसओ पोर्टल है जहां से आप अप्लाई कर सकते हैं और इसमें आपको वन टाइम रजिस्ट्रेशन करना होता है। अगर आप पहले से रजिस्टर हैं तो आप डायरेक्टली लॉगिन कर सकते हैं। अगर आप रजिस्टर नहीं हैं तो आपको यहाँ पर फ्रेंड्स ऑप्शन मिल जाता है रजिस्ट्रेशन का, आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और उसके बाद सिटीजन वाले ऑप्शन पर आपको जन आधार, भामाशाह, फेसबुक या गूगल कोई भी ऑप्शन को आप चूज करें, उसके बाद अपने रजिस्ट्रेशन प्रोसेस को आप कंप्लीट कर सकते हैं। गूगल से करेंगे तो अपनी मेल आईडी के थ्रू आप लॉगिन कर लेंगे और अपना जो रजिस्ट्रेशन है वो कंप्लीट कर सकते हैं। जन आधार के थ्रू भी करना चाहें तो ये भी आप कर सकते हैं। ये करने के बाद ही आप यहाँ से इसमें लॉगिन कर पाएंगे। लॉगिन करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए आपकी फ़ोटो मिलती है। अगर आपको ये फ़ोटो नहीं मिलती है तो आप यहाँ पर जो आपको ऑप्शन मिलता है अपडेट प्रोफाइल का, आप यहाँ पर जाकर अपनी जो डाटा है उसको अपडेट कर सकते हैं। आधार कार्ड, अपने एड्रेस को, जन भामाशाह को, सबों को आप यहाँ पर अपडेट ज़रूर कर लें। अगर पहले से अपडेटेड है तो आपको इसमें करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। इसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है रिक्रूटमेंट पोर्टल का। अगर आपको ये नहीं मिलता तो आपको एक अदर ऐप्स का ऑप्शन मिलता है, आप इस पर क्लिक करेंगे और जितने भी आइकन्स हैं इनमें आप सर्च कर लेंगे रिक्रूटमेंट पोर्टल को। इस पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पर जो ये डैशबोर्ड है इसमें आपको यहाँ पर देखिए जो भी ऑनगोइंग वैकेंसीज हैं उसकी जानकारी मिल जाती है, जैसे sub inspector combined competitive exam 2021 RPSC। तो इस पर आपको अप्लाई now का ऑप्शन मिलता है, आप इस पर क्लिक करेंगे। अगर आप अपने प्रोफाइल की डाटा को लेना चाहते हैं तो ठीक है, नहीं तो फ्रेंड्स आप नो पर क्लिक करेंगे। इसके बाद सब इंस्पेक्टर का आपको ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है और आपको इस फॉर्म को फिल करना है। अब यहाँ पर कोई भी जानकारी आपको फिलअप नहीं मिलेगी। आपको फ्रेंड्स यहाँ पर अपनी जो डिटेल्स है उनको आपको आपको अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर फिल करना होगा।
अगर फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपने पहले से इसे अप्लाई कर रखा कर रखा है तो आपको जो ऑनगोइंग रिक्रूटमेंट है यहाँ की बजाय माय एप्लीकेशन वाले सेक्शन में ये ऑप्शन देखने को मिलता है। तो इसमें फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो ऑनगोइंग रिक्रूटमेंट है यहाँ पर कोई ऑप्शन आपके लिए एप्लीकेबल नहीं है, पर जब आप माई एप्लीकेशन वाले ऑप्शन में आते हैं तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपको जो ऑप्शन है वो आपको देखने को यहाँ पर मिल जाएगा, जिसमें फ्रेंड्स आपको यहाँ पर सामने दिए गए अप्लाई नाउ वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद फ्रेंड्स आपके सामने जो पोर्टल है वो ओपन हो जाएगा और आपकी जो डिटेल्स है वो आपकी ऑटोमेटिक आपको फिलअप मिलेंगी। अब न्यू कैंडिडेट को यहाँ पर देखिए आपका कैंडिडेट का नाम देना है, फादर नेम, मदर नेम आपको एंटर करना होगा, जेंडर आपको यहाँ सेलेक्ट करना है, आपकी जो डीओबी है डेट ऑफ बर्थ वो आपको सेलेक्ट करनी है। इसके बाद आपको यहाँ पर देखिए अगर आप जो कैटेगरी कौन सी है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। ईडब्ल्यूएस से अगर आप आते हैं तो आप यहाँ पर यस या नो कर सकते हैं। इसके बाद स्पेशल एबल कैटेगरी अगर कोई है तो आप यहाँ पर इसको सेलेक्ट कीजिए, नहीं तो आप नॉट एप्लीकेबल कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको अपना रिलीजन, आपका मैरिटल स्टेटस, आपका मोबाइल नंबर, आपकी मेल आईडी आपको देनी है। अगर आप राजस्थान के टीएसपी एरिया से आते हैं तो आप यस कर सकते हैं, नहीं तो आप इसमें नो करेंगे। इसके बाद यहाँ पर editing as per corrigendum point number six अगर आप यहाँ पर करना चाहते हैं तो यस कीजिए, नहीं करना चाहते हैं तो आप इसमें भी नो कर सकते हैं। ये फ्रेंड्स आपके ऊपर डिपेंड करेगा, अगर आपको संशोधन या एडिटिंग करना चाहते हैं पॉइंट नंबर सिक्स के अकॉर्डिंग तो आप इसमें कर पाएंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए सेक्शन में आपको आपका स्टेट, आपका डिस्ट्रिक्ट, आपका विलेज, आपका पिन कोड, आपका एड्रेस पूरा आपको यहाँ पर फिल करना है। उसके बाद ही आप नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर पर्सनल डिटेल सेक्शन है, तो आपकी नेशनलिटी आपको सेलेक्ट करनी है, आपका होम स्टेट, आपका होम डिस्ट्रिक्ट, इसके बाद आपका ब्लॉक, तहसील, आपका विलेज कोई है या फिर आप यहाँ पर सेटल्ड हैं इंडिया में किसी अदर कंट्री से तो आप यस या नो कर सकते हैं। अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं तो आप यस कर सकते हैं, सर्विस टाइप सेलेक्ट कर सकते हैं और उसके बाद यहाँ पर आपकी डिटेल्स को प्रोवाइड करेंगे, नहीं तो आप नो कर सकते हैं। अगर आप स्पोर्ट्स पर्सन हैं तो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं, आपके स्पोर्ट्स टाइप को आप सेलेक्ट कर सकते हैं और इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर उससे रिलेटेड जानकारी प्रोवाइड करनी होगी। अगर नहीं है तो आप यहाँ पर भी नो करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स मौजूदा सरकारी विभाग में आप कर्मचारी हैं, एनसीसी कैडेट हैं, एक्स प्रिजनर हैं तो आप यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग यस या नो कर सकते हैं। अगर आपकी पारिवारिक आय ढाई लाख से कम है तो आप यस कर सकते हैं और अगर नहीं है तो आप नो यहाँ पर कर देंगे। तो ये आपकी जो भी एलिजिबिलिटी कंडीशन है उसके अकॉर्डिंग आपको यस या नो करना होगा। कोई अदर एडिशनल कैटेगरी है इनमें से तो आप यस या नो कर सकते हैं और उसके बाद नेक्स्ट स्टेप पर आप क्लिक कर देंगे। इसके बाद आएगा आपका क्वालिफिकेशन सेक्शन। क्वालिफिकेशन सेक्शन में फ्रेंड्स यहाँ पर सेकेंडरी, आपके सीनियर सेकेंडरी और ग्रेजुएशन की डिटेल आपको एंटर करनी होगी। तो आपके सब्जेक्ट ग्रुप कौन-कौन से हैं, सब्जेक्ट के पूरे नाम आप यहाँ लिखेंगे। इसके बाद अपना जो डिसिप्लिन है आप वो भी लिख सकते हैं, आपके बोर्ड का नाम, आपका रोल नंबर, आपका रिजल्ट और इसके अलावा ईयर ऑफ पासिंग और परसेंटेज ऑफ ग्रेड ये आपको देना होगा। अब ग्रेजुएशन में अगर आपका रिजल्ट अवेटेड है तो आप यहाँ पर इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप पास आउट हैं तो परसेंटेज सेलेक्ट करके आप परसेंटेज और आपकी पासिंग ईयर की जानकारी प्रोवाइड कर देंगे। ये फ्रेंड्स बेसिक जानकारी है जो कि आप अपने क्वालिफिकेशन सेक्शन में फिल करेंगे। अगर आपके पास पीजी डिग्री भी है तो आप उसकी जानकारी भी प्रोवाइड कर सकते हैं।
नीचे फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए एक्सपीरियंस सेक्शन में आपको कुछ भी फिल करने की जरूरत नहीं है। इसके बाद आप नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद आएगा फोटो एंड साइन, तो 50 से 100 केबी के बीच में फोटोग्राफ और 10 से 50 केबी के बीच में सिग्नेचर आपको अपलोड करना होगा जेपीजी फॉर्मेट में। बॉडी मार्क में फ्रेंड्स अगर आपके चेहरे, हाथ, पैर पर कोई भी कट का निशान है, कोई मोल है, कोई बर्न का निशान है, आप उसकी जानकारी प्रोवाइड कर सकते हैं। नहीं है तो आप नो मार्क रहने देंगे। इसके बाद आप यहाँ पर भी इसको नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद आएगा प्रेफरेंस। अब प्रेफरेंस में फ्रेंड्स आपको यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं इनमें आप कौन सा प्रेफरेंस को पहले रखना चाहते हैं, कौन से प्रेफरेंस को बाद में रखना चाहते हैं, वो आप अपने अकॉर्डिंग प्रेफरेंस यहाँ पर दे सकते हैं। और ये प्रेफरेंस सेट करने के बाद आप नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर जो ये सेक्शन है यहाँ पर आपको देखिए मिलेगा आपका प्रीव्यू सेक्शन। प्रीव्यू सेक्शन को ध्यान से चेक कर लें, कोई भी गलती है आप उसे सही कर सकते हैं। और उसके बाद आप यहाँ से डिक्लेयर करके पे फी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। अगर आपका पेमेंट देखिए करने के बाद अगर वेरीफाई नहीं होता है तो आपको यहाँ पर देखिए इस तरह का आपको साइन मिलता है। अगर ये वेरीफाई हो जाएगा तो ग्रीन कलर का आपको थंब यहाँ पर देखने को मिलेगा और उसके यहाँ पर आपको आपका पेमेंट भी वेरीफाई हो जाएगा। अगर पेमेंट कट गया है तो आप इससे वेरीफाई कर सकते हैं। अगर वो चौबीस से अड़तालीस घंटे वेरीफाई नहीं होता है तो वो आपको दोबारा से रिफंड कर दिया जाएगा, आप नया पेमेंट भी कर सकते हैं। तो आप अपडेट या फिर पे वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ पर आपके सामने तीन ऑप्शन होंगे नेट बैंकिंग के, तो आप नेट बैंकिंग यूजर हैं तो यहाँ से इस ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं। सबसे बेस्ट ऑप्शन है एग्रीगेटर का। आपको एग्रीगेटर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको जो दिए गए ऑप्शंस हैं इसमें से आप जो भी ऑप्शन को चूज करना चाहें वो आप यहाँ पर कर सकते हैं। इसका बेटर तरीका यह है कि नीचे आपको यहाँ पर ट्रांजेक्शन फीस देखने को मिल जाएगी, उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पर पे नाउ वाले ऑप्शन पर क्लिक कर पाएंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपका ये थोड़ा प्रोसेसिंग लेगा, आपको वेट करना है और यहाँ पर पेज को रिफ्रेश नहीं करना है। और इसके बाद आपको यहाँ पर मल्टीपल ऑप्शन मिलते हैं, क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या नेट बैंकिंग। जैसे ही आप यहाँ पर अपने कार्ड डिटेल डालेंगे और उसके बाद मेक पेमेंट पर क्लिक करेंगे और आपका जैसे ही पेमेंट वेरीफाई होगा आपका यहाँ पर जो थम्स अप है वो आपको देखने को मिल जाएगा और इसका फाइनल प्रिंट आउट आप निकाल पाएंगे। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो जानकारी मैंने आपको बताई है तो ये सब आप एसएसओ के माध्यम से कर सकते हैं। एसएसओ के लिए फ्रेंड्स आपको रजिस्ट्रेशन करना है, लॉगिन करना है, अप्लाई करना है और आपके माई एप्लीकेशन सेक्शन में जाके फ्रेंड्स आप इसका प्रिंट भी निकाल पाएंगे। फिर भी कोई क्यूरी है आप jobrasta डॉट कॉम पर विजिट कर सकते हैं। और यहाँ पर जो भी जानकारी मैंने आपको प्रोवाइड की है अगर आपको ये पसंद आई है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last thanks for watching.